चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कल आपको किस दाम पर आपको शेयर खरीदना है। तो बहुत ही बेहतरीन वीडियो होगा। याद रखिए, सेंटर में आपको जो दिख रहा है वो है पिवोट। पिवोट यानी जो मैंने मेंशन किया है ऊपर डेट में, अगर वो शेयर इस रुपीज़ में ओपन होता है तो याद रखिए वो गुड साइन होता है, खरीदी का पॉइंट बन सकता है। लेकिन अगर वो आर वन यानी रेजिस्टेंस वन क्रॉस करता है या टू क्रॉस करता है या थ्री क्रॉस करता है, यानी वो ज़बरदस्त रहेगा, वो चढ़ता जाएगा, वो स्टॉक उस दिन के लिए बेहतर रहेगा। सपोज़ अगर पिवोट पॉइंट से पहले ही यानी गिरकर ओपन होता है तो याद रखिए वहाँ पर गिरने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, जो कि 80% हो जाते हैं। और एस वन यानी support one, support two, support three, S one, S two, S three अगर यहाँ पर गिरता है तो याद रखिए वो गिरता ही चले जाएगा। तो ये रहा इनकी स्ट्रेटजी इस शेयर की। लेकिन याद रखिए खुद भी स्टडी कीजिए, अपना दिमाग लगाइए और खुद डिसीजन खुद लीजिए। This educa-, this video is for education purpose only. Okay दोस्तों, थैंक यू सो मच।